हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, कैसे हो आप सब लोग? फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं लेकर आई हूँ वाटरमेलन स्मूथी। इसको वाटरमेलन सेक भी आप लोग बोल सकते हो। तो इसके लिए मैंने खरबूजा लिया है, उसको मैंने कट करके एक बाउल रख लिया है। उसके बाद में मैंने एक चम्मच लिया है चिया सीड, जिसको भिगो के मैंने साइड में रख दिया है। अगर आपके पास सब्जा सीड हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद में ये वाटरमेलन है, इसको मैं पीस लूँगी मिक्सी के जार में, जिसमें मैंने ये डाल दिया है वाटरमेलन और मैंने एक कटोरी डाली है इसमें चीनी। तो इसको पीस के मैं साइड में रख दूँगी। उसके बाद में मैंने ले लिया है ये एक कटोरी, इसमें दो चम्मच भर के मैंने ये कस्टर्ड पाउडर लिया है। आप किसी भी फ्लेवर का ले सकते हो। तो फ्रेंड्स, इसको घोल कर मैंने साइड में रख दिया है। एक लीटर लिया है दूध। दूध आप कोई भी ले सकते हो जो आपके पास अवेलेबल हो। उसके बाद में मैंने इसको अच्छे से बॉईल कर लिया है। बॉईल आने पर मैं इसको पाँच सात मिनट के लिए अच्छे से पका लूँगी। उसके बाद में मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए थे, काजू, बादाम और थोड़े से कैसियो। तो उसके बाद में इनको मैंने लंबा लंबा कट कर लिया है। साइड बाय साइड में दूध भी पकाती हुई जा रही थी। तो दस मिनट हो गए थे मेरे दूध को पकते हुए। स्लो गैस पे मैंने इसको पकाया है। उसके बाद में दूध मेरा गाढ़ा हो गया है तो मैंने ये कस्टर्ड पाउडर लिया है और इसको मैं थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड कर दूँगी दूध के अंदर। तो आप इसको चला लेना क्योंकि ये कस्टर्ड पाउडर नीचे बैठ जाता है, तो आप एक हाथ से इसको चलाते जाना, दूसरे हाथ से इसको डालते जाना। तो इस तरीके से मैंने पूरा कस्टर्ड पाउडर डाल दिया है कढ़ाई के अंदर और अच्छे से मैं इसको भी पका लूँगी। पाँच मिनट के लिए मैंने दूध को अच्छे से और पका लिया था। उसके बाद में दूध हो गया था गाढ़ा, कस्टर्ड पाउडर हो गया था इसमें गाढ़ा, क्योंकि कस्टर्ड पाउडर पड़ा है तो जल्दी से दूध गाढ़ा हो गया है। उसके बाद में जो ड्राई फ्रूट्स मैंने कट करके रखे हुए थे उनको डाल दिया। थोड़े से मैंने गार्निशिंग के लिए बचा के रखे हुए हैं। उसके बाद सारे ड्राई फ्रूट्स मैंने डाल दिए हैं इसके अंदर। उसके बाद मैं थोड़ी देर के लिए और पका लूँगी जिससे ये ड्राई फ्रूट्स भी अच्छे से पक जाएं। उसके बाद मैं कर दूंगी गैस को बंद। तो इसको थोड़ी देर के लिए आपको चलाते रहना होगा गैस बंद करने के बाद, नहीं तो ये नीचे जम जाएगा क्योंकि कस्टर्ड पाउडर पड़ा हुआ है इसके अंदर। तो उसके बाद में एक बर्तन में मैंने इसको निकाल लिया है और उसके बाद में मैं फ्रिज में रख दूंगी इसको दो तीन घंटे के लिए ठंडा होने के लिए। तो देखिए ठंडा हो गया दो घंटे में अच्छे से। उसके बाद में जो खरबूज मैंने पीस के रखा हुआ था उसको भी इसके अंदर मिक्स कर दूंगी और उसके बाद में हम इसको कर लेंगे अच्छे से मिक्स। तो फ्रेंड्स, ये स्मूथी बनके हो गई है रेडी। आप इसको सेक भी बोल सकते हो और ये बहुत झटपट बन जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। उसके बाद में दो ग्लास लिए हैं, उसके अंदर मैंने एक एक चम्मच चिया सीड डाले हैं नीचे। उसके बाद में इस स्मूथी को डाल दूंगी गिलासों के अंदर। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप इसको बना सकते हो। आप इसको किसी भी मेहमानों को सर्व कर सकते हो, किसी भी पार्टी में आप इस स्मूथी को आप बना सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड।